Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे NTPC graduate total form fill up के बारे में। जब से फॉर्म भराए जा रहे थे स्टूडेंट के लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर कितने फॉर्म आए हैं, तो एक आरटीआई का रिप्लाई हमारे पास आ चुका है। एक पर्टिकुलर जोन का कैटेगरी वाइज डाटा भी मिल चुका है किस कैटेगरी में कितने फॉर्म भरे गए हैं, और इस वीडियो में हम वही देखने वाले हैं। साथ ही हम लोग यहाँ पर पर सीट कॉम्पिटिशन भी निकालेंगे। जिस जोन से डाटा मिला है उसके आधार पर आप बाकी जोन का भी प्रेडिक्शन कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो हमेशा की तरह छोटा सा रहेगा, इसलिए आप लोग वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आपकी स्क्रीन पर एक RTI रिप्लाई है। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा डेट। यहाँ पर ये जो RTI लगाई गई थी 2 नवंबर 2024 को लगाई गई थी और 13 नवंबर 2024 को इसका रिप्लाई मिला है। अच्छा, कहाँ पर लगी थी ये RTI, ये भी देख लेते हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड जम्मू श्रीनगर, यानी कि जम्मू जोन में ये RTI लगाई गई थी। पूछा क्या गया था वो भी आपको दिखा देते हैं। पूछा गया था कि यहाँ पर संदर्भित पत्र के आलोक में आपको यह सूचित किया जाता है कि CN number पाँच ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस ग्रेजुएट के तहत कैटेगरी वाइज प्राप्त आवेदनों की संख्या। तो आवेदन पूछे गए थे कि भाई कितने हुए हैं और उसमें इन्होंने पूरा डाटा दिया है। अच्छी बात यह है कि कैटेगरी वाइज भी डाटा दे दिया है, लेकिन थोड़ा सा अलग तरीके से डाटा आया है। बाकी मैं आपको समझा देता हूँ ये कैसे इन्होंने यहाँ पर डाटा शो किया है। देखो, आपको बताया है NTPC ग्रेजुएट वाली जो वैकेंसी आई थी उसमें पाँच तरह की पोस्ट आई थी। Chief commercial cum ticket supervisor, पहली बार ये पोस्ट ओपन मार्केट में आई है। Station master, goods train manager जिसको गुड्स गार्ड आप बोलते हैं, junior account assistant cum typist और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। अब इन्होंने यहाँ पर जो डाटा दिया है ये देखो आप लोग, इन्होंने बताया है कि भाई chief commercial cum ticket supervisor में यूआर में बारह सौ छियासी फॉर्म आए हैं, एससी में पाँच सौ छिहत्तर आए हैं, एसटी में दो सौ इक्यावन, ओबीसी में पाँच सौ सैंतालीस, ईडब्ल्यूएस में एक सौ सात और टोटल दो हज़ार सात सौ सड़सठ फॉर्म आए हैं। ऐसे ही इन्होंने यहाँ पर स्टेशन मास्टर का डाटा भी बताया कि भाई यूआर में तेईस हज़ार नौ सौ बीस, एससी में तेरह हज़ार पाँच सौ सैंतीस, एसटी में चार हज़ार नौ सौ सतहत्तर, ओबीसी में बीस हज़ार छत्तीस, ईडब्ल्यूएस में तीन हज़ार छः सौ अड़तालीस और टोटल छियासठ हज़ार एक सौ अट्ठारह फॉर्म आए हैं। अब यहाँ पर आपको कन्फ्यूज़न ये हो सकता है कि इन्होंने ये कैसे पता लगाया कि भाई स्टेशन मास्टर की पोस्ट पर इतने फॉर्म आए हैं, क्योंकि देखो अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, आपने NTPC ग्रेजुएट वाला फॉर्म भरा, तो आप तो सभी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। तो देखो मेरे अनुसार इन्होंने क्या किया है कि जब आपने फॉर्म भरा होगा तो आपने प्रेफरेंस दिया होगा, जैसे आपने नंबर एक पर जो है स्टेशन मास्टर रखा होगा, नंबर दो पर ट्रेन मैनेजर रखा होगा, तो इन्होंने कैलकुलेट करने के लिए आपकी पहली प्रेफरेंस को जोड़ दिया। मान लो एक स्टूडेंट है, उसने स्टेशन मास्टर को पहली प्रेफरेंस पे रखा, तो उन्होंने उसका नंबर यहाँ पर काउंट कर दिया स्टेशन मास्टर में। अब एक दूसरा स्टूडेंट है जिसने नंबर एक पर गुड्स गार्ड रखा, नंबर दो पर स्टेशन मास्टर रखा, तो उसको इन्होंने यहाँ पर गुड्स गार्ड में काउंट कर दिया है। इस तरह से इन्होंने कैलकुलेट किया है। तो ये भी कोई गलत तरीका नहीं है। टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन से हमें मतलब है, वो यहाँ पर एग्जैक्टली निकल के आ रहा है। अब आप लोग देखोगे यहाँ पर गुड्स ट्रेन मैनेजर का कितने कितने फॉर्म है, कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। टोटल मैं आपको बताता हूँ सड़सठ हज़ार पाँच सौ पैंतालीस फॉर्म भरे गए हैं ट्रेन मैनेजर के लिए। वैसे ये इससे कोई मतलब नहीं है कि किसके लिए कितने भरे गए हैं, हमें तो टोटल से मतलब है। तो टोटल आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे अगर आप यूआर के कैंडिडेट हो तो इन सभी को आप लोग ऐड कर दो और यहाँ पे जो टोटल आएगा वो यूआर का टोटल होगा, ठीक है ना।
ऐसे आप देख सकते हैं junior account assistant cum typist में इन्होंने बताया बासठ हज़ार छः सौ पचानवे और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट पे इन्होंने बताया है तिरसठ हज़ार तीन सौ पचास फॉर्म भरे गए हैं। ठीक है, वैसे तो मुझे नहीं पता रेलवे ने कैसे कैलकुलेट किया होगा, बट मेरा अनुमान यही है कि इन्होंने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर दिया, क्योंकि इसके अलावा तो कोई और तरीका नहीं है कि आप लोग पोस्ट वाइज फॉर्म निकाल के दिखा दो। लेकिन इससे भी हमें टोटल तो मिल ही रहा है। अब इन सबको जब आप ऐड करोगे, ये सबको आपको ऐड ही करना पड़ेगा, क्योंकि अगर सभी का नंबर वन प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ही इन्होंने दिया है तो ये यूनिक हो जाएगा अपने आप में, ये कॉमन नहीं होगा। तो इन सभी को ऐड करके हम लोग यहाँ पर आपको बताएंगे कि पर सीट कॉम्पिटिशन कितना निकल रहा है। बाकी ऑफिशियल RTI है, आप लोग देख सकते हैं। अब आ जाते हैं पर सीट कॉम्पिटिशन पर। तो देखो, कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर की चवालीस पोस्ट हैं जम्मू में, जिस पर दो हज़ार सात सौ सड़सठ फॉर्म आए हैं। स्टेशन मास्टर की दस पोस्ट हैं, छियासठ हज़ार एक सौ अट्ठारह form. Train clerk goods guard की साठ पोस्ट हैं, जिस पर सड़सठ हज़ार पाँच सौ पैंतालीस form. Junior account assistant cum typist की केवल चार पोस्ट हैं, जिसको प्रेफरेंस में आप देख सकते हैं कि बासठ हज़ार छः सौ पचानवे लोगों ने प्रेफरेंस पे दिया है। ठीक है, ऐसे यहाँ पर आप देखो सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की सत्ताईस पोस्ट हैं, तिरसठ हज़ार तीन सौ पचास फॉर्म। टोटल एक सौ पैंतालीस फॉर्म पर दो लाख बासठ हज़ार चार सौ पिछहत्तर फॉर्म भरे गए हैं। ठीक है ना, according to this RTI reply. अब अगर पर सीट कॉम्पिटिशन निकालें तो आपको पता है कि वैकेंसी का पंद्रह गुना सीबीटी वन क्लियर करेगा, यानी कि एक सौ पैंतालीस का पंद्रह गुना दो हज़ार एक सौ पिछहत्तर कैंडिडेट सीबीटी वन क्लियर करके सीबीटी टू में जाएंगे। और अगर हम इससे पर सीट कॉम्पिटिशन निकालें डिवाइड करके, तो एक सीट पर एक सौ बीस छात्रों का कॉम्पिटिशन है। ये जम्मू की बात हो रही है जहाँ पर वैकेंसी बहुत ही कम है, इससे ज़्यादा भी होंगी कुछ जोन में, तो उसके अकॉर्डिंग आप कंपटीशन का थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं। बाकी जम्मू का एग्जैक्ट डाटा हमें मिल चुका है और ये डाटा थोड़ा अलग तरीके से दिया था, लेकिन मैंने आपको फिर भी समझा दिया कि कैसे इन्होंने डाटा शो किया है। बस यहाँ पर गलती मत करना, ये कॉमन नहीं है, ये मेरे अकॉर्डिंग सारा यूनिक होंगे, क्योंकि सभी का इन्होंने फर्स्ट प्रेफरेंस को उठाकर इसको कैलकुलेट कर दिया है। तो ये था पूरा जम्मू जोन का रिप्लाई। कंपटीशन आपको मालूम चल गया है। अगर आप लोग कहेंगे कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे तो मैं सभी जोन का प्रेडिक्शन भी निकाल दूंगा इस एक जोन के आधार पर, क्योंकि जब एक जोन का एग्जैक्ट डाटा निकल जाता है तो बाकी जोन का प्रेडिक्शन करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। तो सभी जोन का भी मैं निकाल दूंगा और फ्यूचर में कोई RTI reply आएगा तो वो भी आपको दिखाऊंगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।